आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BIOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Plant X grows in saline water, plant Y grows in fresh water. Under certain condition both X and Y becomes dry. When? पूछा गया है कि यहाँ पे X जो है वो सॉल्ट या सोल्यूशन यानी saline water में ग्रो कर रहा है, हम कह सकते हैं कि ओशन में, और वहीं Plant Y जो है वो रिवर यानी fresh water में ग्रो कर रहा है। तो कौन से सिचुएशन में ये ड्राई हो जाएंगे? तो बेसिकली अगर देखा जाए तो Plant X जो है ये सॉल्ट सोल्यूशन में रहता है, यानी इसका पीएच और कंसंट्रेशन ऑफ द सोल्यूशन जो है वो सलाइन सोल्यूशन का ही रहता है। जब इसे अगर हम लोग fresh water में ट्रांसफ़र करेंगे तो वो ड्राई हो जाएगा एकदम से। और वहीं पे अगर Plant Y का बात किया जाए तो ये fresh water में लिव करता है, इसलिए जब इसको सॉल्ट वाटर में डालेंगे तो ये ऑटोमेटिकली ड्राई हो जाएगा। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे कंसंट्रेशन ग्रेडियंट जो है ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है और इसी ग्रेडियंट पे बेस करके एक्स और वाई जो है वो लिव कर रहा है। तो अब देखते हैं कि कौन से कंडीशन में दोनों जो है वो ड्राई हो जाएंगे। तो फर्स्ट ऑप्शन है कि Plant X is grown in pond water, जो कि हमने अभी अभी कहा। तो पॉन्ड वाटर में अगर ग्रो करते हैं तो ये fresh water हो जाता है, जिसकी वजह से ये एकदम से ड्राई हो जाएगा और डेथ भी इनका इसी वजह से हो जाएगा। वहीं वाई को अगर ग्रोन किया जाए सी वाटर में तो ये भी डेथ हो जाएगा इसका, क्योंकि कंसंट्रेशन जो है वो मैच नहीं करेगा। इसलिए हम कह सकते हैं कि फर्स्ट ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट है। वहीं नेक्स्ट बोला गया है कि Plant Y is grown in pond water and X is grown in sea water, जो कि एकदम से सेम क्वेश्चन में जो दिया गया है उस हिसाब से एकदम सेम स्टेटमेंट है, इसलिए ये ड्राई अप कंडीशन नहीं होगा। वहीं नेक्स्ट है both plants are grown in sea water, जो कि करेक्ट नहीं है। वहीं both X and Y grow in pond water, जो कि करेक्ट नहीं है। तो इसलिए हमारा फर्स्ट ऑप्शन ही टिक करेंगे जो कि इस रेस्पेक्ट में करेक्ट हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।